नमस्कार, मैं Shiv Sagar Saxena एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel success with Sagar पर। पर्यावरण अध्ययन की कक्षाओं के क्रम में आज लेक्चर 11 के अंतर्गत हम हिमालय के भाग 5 की बात करेंगे। चूँकि हिमालय एक बड़ा टॉपिक है और एक या दो लंबे लेक्चर्स में इसको कंप्लीट किया जाता तो ये इतना प्रभावी नहीं होता, क्योंकि बड़े लेक्चर होते हैं और बड़े लेक्चर अमूमन ये देखा गया है कि यूट्यूब पर <clears throat> बड़ी क्लासेस को लोग देखना कम पसंद करते हैं और उतनी इफेक्टिव भी नहीं रहती। मेरा मानना है कि एक क्लास 45 मिनट, 50 मिनट या कभी ज़्यादा हो जाए तो एक घंटा। अगर मैं हिमालय को एक या दो पार्ट में बनाता तो कम से कम डेढ़ डेढ़ या दो दो घंटे के वीडियो बनते और उतनी इफेक्टिवनेस नहीं आती, इसीलिए मैंने इसको अलग अलग पार्ट्स में बनाया है। तो बात करते हैं हिमालय के भाग 5 की, और भाग 5 के अंतर्गत बात करेंगे हम आज पूर्वोत्तर राज्यों की पहाड़ियों की। इससे पहले के चार जो लेक्चर आपके हिमालय संबंधित थे उसमें हमने ट्रांस हिमालय, वृहद हिमालय, लघु हिमालय और हमने बात की शिवालिक हिमालय की। आज बात करेंगे हम पूर्वोत्तर राज्यों की पहाड़ियों की बात करेंगे, पर्यावरण अध्ययन हिमालय भाग 5 और लेक्चर नंबर 11। देखिएगा, ये जो आपके राज्य आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, ये इन्हें पूर्वोत्तर के राज्य कहा जाता है। इनमें कौन-कौन से राज्य आते हैं, मैंने आपको, अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो और जिसमें मैंने भारत के मैप को समझाया है, <clears throat> अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और पहली बार यही वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरी पर्यावरण अध्ययन की प्लेलिस्ट में जाइए, भारत के मैप को मैंने बताया है। तो मैंने यहाँ ट्रिक के माध्यम से पूर्वोत्तर राज्यों को समझाया है, अरुणा मामी और अमैत्री, यानी कि ऊपर से चलेंगे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, इस तरह से आपके 7 राज्य होंगे। इन 7 राज्यों की पहाड़ियों को हम आज पढ़ेंगे, जिसमें से कुछ पहाड़ियाँ हिमालय की हैं और कुछ पहाड़ियाँ भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है। प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय का मतलब क्या है कि ऐसा भाग जो तीन तरफ पानी से घिरा हो। तो आप देख रहे हैं, इसके बाद यहाँ से गुजरात के नीचे देखेंगे तो यहाँ से नीचे से लेके यहाँ तक का जो पूरा एरिया, इतना जो एरिया भारत का है, इसे प्रायद्वीपीय कहते हैं, क्योंकि इधर बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब सागर है, नीचे हिंद महासागर है। तो ये प्रायद्वीपीय भाग जो है वो ज़्यादातर पठारी इलाका है। तो इस पठारी इलाके का थोड़ा सा विस्तार इन राज्यों में भी है। तो जितनी पहाड़ियाँ आप यहाँ देख रहे हैं वो सारी पहाड़ियाँ हिमालय की नहीं हैं, कुछ पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार का भी भाग हैं और अक्सर इनसे प्रत्येक प्रश्न, प्रत्येक परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे वो किसी भी स्तर की हो। तो देखेंगे पहला पॉइंट, पूर्वोत्तर राज्यों में अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम, मेघालय, त्रिपुरा में हिमालय की छोटी-छोटी पहाड़ियों के रूप में फैला हुआ है। यानी कि कुछ में हिमालय की पहाड़ियां हैं, बाकी में प्रायद्वीपीय भारत के पठार का भाग है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं <clears throat> इन पहाड़ियों पर अनेक जनजातियाँ, ये जो पहाड़ियाँ आपकी दिखाई दे रही हैं इस एरिया में, इन इन पर बहुत सारी जनजातियाँ निवास करती हैं, क्योंकि इस एरिया में जनजातियाँ ज़्यादा हैं, वन इत्यादि ज़्यादा हैं। भारत में सबसे ज़्यादा वन अगर देखा जाए परसेंटेज वाइज तो इसी एरिया में पाए जाते हैं। यहाँ जनजातियाँ निवास करती हैं और जनजातियाँ खेती करती हैं। इसका नाम आपने सुना होगा झूम खेती। झूम खेती को हम स्थानांतरण खेती कहते हैं, स्थानांतरण कृषि कहते हैं इसको। इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है ना, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती और शिफ्टिंग, शिफ्टी, शिफ्टिंग का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर जाना। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, हालांकि कल्टीवेशन का अगर प्रॉपर अर्थ देखा जाए तो जुताई से कहा जाता है, लेकिन कल्टीवेशन को कृषि के अर्थ में भी हम लोग प्रयोग कर लेते हैं। तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन अर्थात झूम या स्थानांतरण खेती की अगर बात की जाए तो होती क्या है कि जनजातियों के लोग क्या करते हैं, वो किसी एक इलाके में जाते हैं और वहाँ की ज़मीन जब उन्हें खाली दिखाई देती है, चूँकि वहाँ वहाँ ज़मीनें ज़्यादा हैं, आबादी कम है, उस ज़मीन पर जो वनस्पति उग रही होती है उसको वो काट देते हैं और काटने के बाद उसे जला देते हैं। जब वो वनस्पति जल जाती है तो उसकी राख को उसी मिट्टी में मिक्सअप कर देते हैं जुताई के माध्यम से, क्योंकि जनजातीय लोग अपने साथ छोटे मोटे पशु रखते हैं तो उनकी सहायता जुताई कर लेते हैं और फिर वहाँ खेती शुरू कर देते हैं। कुछ समय के बाद उस खेती की, उस ज़मीन की उर्वरक शक्ति कम हो जाती है तो वो उस जगह को छोड़ के कहीं और चले जाते हैं। तो कहीं और चले जाने का मतलब क्या है, स्थानांतरण हो जाना, यानी कि शिफ्ट कर जाना। इसीलिए इस खेती को झूम खेती कहते हैं। और इसका एक नुकसान ये है कि इसकी वजह से काफ़ी सारी ज़मीन बंजर हो रही है। तो जो पूर्वोत्तर राज्यों की पहाड़ियाँ हैं, हालांकि स्थानांतरण कृषि की हम बात करेंगे जब हम खेती की बात करेंगे तब डिटेल से बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देखा कि जो पूर्वोत्तर राज्यों की पहाड़ियाँ हैं यहाँ पे बहुत सारी जनजातियाँ निवास करती हैं और जनजातियाँ कर्तन और दहन की क्रिया के द्वारा, कर्तन और दहन, कर्तन का मतलब है काटना, यानी कि कोई नई जमीन देखी, वहाँ की जो वनस्पतियाँ उनको काट दिया, दहन मतलब उनको जला दिया, और उनके जलने के बाद जो राख बची उसको क्या किया, उस मिट्टी में जुताई के माध्यम से मिक्सअप कर दिया, वहाँ खेती करने लगे। और खेती करने के बाद जब देखा एक साल या दो साल में जब उस ज़मीन की उर्वरक शक्ति कमज़ोर हो गई, क्योंकि वो ज़्यादा खाद इत्यादि का प्रयोग नहीं करते हैं, उस ज़मीन की उर्वरक शक्ति कम हो गई तो वो उस जगह छोड़कर कहीं और चले जाती है, तो वो जगह बंजर हो जाती है। तो इसी को स्थानांतरण खेती कहते हैं, इसी को झूम खेती कहते हैं, और कर्तन और दहन की क्रिया के द्वारा इसे संपन्न किया जाता है। तो इन्हीं जनजातियों के नाम पर, जो जनजातियां इन पूर्वोत्तर राज्यों में मैं आपको बता रहा हूँ, इन्हीं जनजातियों के नाम पर कई सारी पहाड़ियों के नाम आपको यहाँ दिखाई देंगे। तो देखिएगा, हिमालय मैंने आपको बताया था कि हिमालय पीछे चौड़ा है और आगे जाके पतला हो गया है, यानी कि सिक्किम तक जाएगा या मैक्सिमम आपका असम तक अगर जाएगा, आप देखेंगे ये तो आपका पश्चिम बंगाल है, ये मैंने आपको बताया था मैप में, और इसके बाद ये आपका असम है। तो असम तक अगर कहें ज़्यादा से ज़्यादा असम तक, तो हिमालय एक श्रृंखला के रूप में है। उसके बाद हिमालय क्या हो गया है आपका, आगे जाके छोटी छोटी पहाड़ियों के रूप में हो गया है। उसके बाद हिमालय ने थोड़ा टर्न लिया है, यानी कि हिमालय अपने पूर्वी सिरे पर थोड़ा सा दक्षिण की ओर मुड़ गया है। यानी कि आप देखेंगे कि इस तरह से मैं छोटा सा मैप यहाँ बना रहा हूँ आपके लिए थोड़ा समझाने के लिए, क्योंकि वहाँ पे मैं करूँगा अभी लाइनिंग तो गड़बड़ हो जाएगा। हिमालय ऐसे करके है यहाँ तक, उसके बाद इन राज्यों में पहाड़ियों के रूप में है छोटी छोटी, और हिमालय अपने अपने पूर्वी, इधर पूर्व आगे जाके पूर्वी हिमालय हो गया, इधर पश्चिमी हिमालय था, तो पूर्वी किनारे पर दक्षिण की ओर मुड़ गया है। मुड़ने की वजह छोटी छोटी पहाड़ियाँ बन गई हैं और बाकी का हिमालय जो भारत का आगे वाला देश है, ये जो देश है यहाँ भारत का पड़ोसी, इसका नाम है म्यांमार, तो यहाँ हिमालय को अराकान योमा कहते हैं। तो ये जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं ये पूर्वोत्तर राज्यों की पहाड़ियाँ हैं और ये पहाड़ियाँ म्यांमार के साथ सीमा बनाती हैं। तो जिस तरह से आपने देखा कि हिमालय अपने पूर्वी छोर पर दक्षिण की ओर मुड़ गया है, इसी तरह से पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तरफ भी हिमालय थोड़ा सा मुड़ गया है, जिन्हें हम सुलेमान पर्वत श्रेणी और हिंदू कुश पर्वत श्रेणी के नाम से जानते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी में चर्चा करेंगे जब हम ये एशिया के सभी देशों की मुख्य पहाड़ियाँ पढ़ेंगे। यानी कि हिमालय अपनी अपने पश्चिमी सिरे पर मुड़ा है इधर की तरफ, तो कुछ पहाड़ियाँ हिमालय की पाकिस्तान में और कुछ अफगानिस्तान में, बाकी का हिमालय पूर्वी छोर पर जाके मुड़ा है दक्षिण की ओर, तो छोटी छोटी पहाड़ियाँ और बाकी का हिस्सा चला गया कहाँ, म्यांमार में। म्यांमार अर्थात जिसको हम वर्मा कहते हैं, पुराना नाम वर्मा था, अब उसको म्यांमार कहते हैं। तो म्यांमार में भी हिमालय का विस्तार है, म्यांमार में कहते हैं अराकान योमा, ठीक है ना, अराकान योमा नोट कर लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं हम कि किस किस राज्य में किस किस राज्य में कौन कौन सी पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। तो देखिएगा, सबसे पहले बात आती है अरुणाचल प्रदेश की। अरुणाचल प्रदेश आप देख रहे हैं, सबसे ऊपर वाला राज्य आपके सामने अरुणाचल प्रदेश है। मैं वहाँ ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा, मैं यहाँ आपको थोड़ा समझाऊंगा, तो वहाँ का आप देख के आप बिल्कुल एग्जैक्ट फिगर बनाइएगा। देखिएगा, मैं सिक्किम के बाद का बनाता हूँ, यहाँ आप देखेंगे तो ऐसे करके ऐसे इंडिया है। तो जैसे ही आप आगे चलेंगे, सिक्किम से जब आगे चलेंगे, ये आपका जैसे ही आगे की तरफ जाएंगे, ऊपर की तरफ भूटान के बाद जाएंगे, यहाँ आपका भूटान है, ये सिक्किम है, यहाँ आपका ये अरुणाचल प्रदेश है। इस तरह से ये एरिया अरुणाचल प्रदेश से नीचे तक आया है। अरुणाचल प्रदेश देख रहे हैं, सबसे पहली पहाड़ी है डाफला, सबसे पहली पहाड़ी है डाफला या डफला। फिर दूसरी पहाड़ी है मीरी, मीरी या मीरी। फिर तीसरी पहाड़ी देख रहे हैं ना, ये अरुणाचल प्रदेश है, इसमें पहली पहाड़ी डाफला, दूसरी मीरी, तीसरी अबोर और चौथी मिशमी। ये ये पहाड़ियाँ हैं, ये चार पहाड़ियाँ जो हैं अरुणाचल प्रदेश में, डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी। तो ये अरुणाचल प्रदेश मैंने आपको यहाँ बनाया है समझाने के लिए, डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी। देखिएगा, मैंने आपको पहले भी कहा था आपके पास ये होना बहुत अनिवार्य है, इसके बिना आप ज्योग्राफी भूल जाइए बिल्कुल, क्योंकि अभी बहुत आसान चीज़ें हैं, आगे काफ़ी टफ चीज़ें आएंगी और उनको कवर करने के लिए इसका होना बहुत आवश्यक है। मैं जो लोकेशन यहाँ बता रहा हूँ एग्जैक्ट आपको इस बुक में मिल जाएगी, और आप जब इस बुक को एक बार देख लेंगे तो आपको वो पूरी तरह से याद हो जाएगा, क्योंकि थ्योरी से ज़्यादा विजुअल्स याद रहते हैं हमें। इसके अलावा जब इस मैप को आप लाएंगे तो बहुत हार्डली एक सौ नब्बे या दो सौ रुपये का है। इसके साथ आपको दो बहुत शानदार मैप मिलेंगे, एक इंडिया का मिलेगा, एक वर्ल्ड का मिलेगा, तो वो मैप भी आपके काफ़ी काम आएगा। तो इस बुक को जरूर परचेज कर लें। तो आप देख रहे हैं अरुणाचल प्रदेश जो बिल्कुल बाहर की ओर है, इसमें चार पहाड़ियाँ, डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश जो है ऐसे जाने के बाद नीचे मुड़ा है यहाँ तक, तो ऐसे यहाँ तक मैंने मोड़ा है यहाँ तक। एक पहाड़ी इसके इस किनारे पे जिसका नाम है पटकोई बूम। तो पहला ग्रीन डाफला, दूसरा मीरी, तीसरी अबोर, मिशमी। इनका यही क्रम है, पश्चिम से पूरब यही क्रम है, याद रखिए। कुछ परीक्षाओं में इनका पश्चिम से पूरब क्रम पूछ लेते हैं। जब आप अरुणाचल प्रदेश के नीचे के इलाके में जाएंगे तो यहाँ मिलेगी आपको पटकोई बूम पहाड़ी। और पटकोई बूम पहाड़ी क्या करती है यहाँ, क्योंकि ये इंडिया का हिस्सा है, उसके बाद आगे देश कौन सा है, म्यांमार, तो म्यांमार के संग सीमा बनाती है, ठीक है। तो आपने देखा अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी और अरुणाचल प्रदेश के दक्षिणी किनारे पे, यानी कि जब अरुणाचल प्रदेश में ऐसे घूम के नीचे आएंगे, नागालैंड की साइड जब आएंगे तो आपको पहाड़ी का नाम मिलेगा पटकोई बूम मिलेगा। और ध्यान रखना, पटकोई बूम अरुणाचल प्रदेश व म्यांमार की सीमा बनाती है। पटकोई बूम क्या कर रही है, देखिए बिल्कुल सीमा पे है, क्योंकि जैसे ही ये आउटलाइन इंडिया ही खत्म होगी इसके बाद जो देश पड़ेगा वो कौन सा पड़ेगा, म्यांमार। तो पटकोई बूम क्या कर रही है, म्यांमार के साथ सीमा बना रही है। पटकोई बूम के अलावा नीचे के राज्यों की पहाड़ियाँ भी क्या कर रही हैं, वो सीमा बना रही हैं। किसके साथ सीमा बना रही हैं वो वो सीमा बना रही हैं म्यांमार के साथ, ठीक है ना। अगली बात देखते हैं, नागालैंड की बात करते हैं। तो नागालैंड में कौन सी पहाड़ियाँ हैं, नागा पहाड़ियाँ, जैसा कि आप नाम देख रहे हैं। इसके बाद देखेंगे तो यहाँ आपको एक राज्य मिलेगा, वो मिलेगा नागालैंड। जैसे आप नीचे आएंगे नागालैंड में ये नागा पहाड़ियाँ आप देख रहे हैं, यहाँ ये ये पहाड़ी दिख रही है आपको, ये नागा पहाड़ियाँ हैं। यहाँ नागालैंड से नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा मणिपुर। तो मैंने बताया था अरु ना मा, तो अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, फिर इसके नीचे जो आएगा वो आएगा मिजोरम। तो देखिएगा आपने अरुणाचल प्रदेश की देखी, उसके बाद नागालैंड की नागा पहाड़ियाँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि नाम ही ऐसा है आपको याद हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे नीचे आपका आता है आपका जो है ये जो आपका इलाका है ये है आपका मणिपुर है। और मणिपुर में आपकी दो पहाड़ियाँ मिलेंगी, एक तो लिखा हुआ है पूर्वी, ये मणिपुर पहाड़ियाँ लिखा है, ये पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ हैं जो म्यांमार के संग सीमा बना रही हैं। उसके बाद एक पहाड़ी पीछे की ओर मिलेगी, ये आपका पूरा मणिपुर है और मणिपुर में दो पहाड़ियाँ आपको मिलेंगी, मणिपुर पहाड़ियाँ या पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ, और इसके पीछे के एरिया में ये जो मिलेंगी उन्हें कहती हैं लेमातोल पहाड़ियाँ। ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा गया है लेमातोल पहाड़ियाँ कहाँ हैं आपकी, तो किस में है ये आपकी, ये मणिपुर में है। एक बार दोबारा समझिए आप, यहाँ मैं इसको यहाँ बनाता हूँ, वो वाला पोर्शन बनाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ ऐसे जाएंगे सिक्के में और आगे जाने के बाद इस तरह से हो जाएगा आगे का भारत, पूर्वोत्तर भारत। तो ये अरुणाचल प्रदेश, डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी और यहाँ आपका पटकोई बूम। फिर आप देखेंगे तो यहाँ आपका आ जाएगा नागालैंड, तो नागा पहाड़ियाँ।
फिर आपका आ गया मणिपुर। मणिपुर में आगे की तरफ ये वाली तो पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ हैं, पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ, और इसके पीछे यहाँ मिलेंगी आपको लैमातोल पहाड़ियाँ, यानी कि लैमातोल पहाड़ियाँ भी आपकी मणिपुर में हैं। सबसे ज़्यादा लैमातोल पूछी जाती है क्योंकि मणिपुर पहाड़ियों का नाम चूंकि मणिपुर के नाम पे, इसलिए वो ज़्यादा नहीं पूछी जाएंगी। अब आप मणिपुर से नीचे जाएंगे तो आपको जो राज्य मिलेगा, ये जो राज्य मिलेगा वो मिलेगा आपका मिजोरम, ठीक है ना। कौन सा मिलेगा आपको? मिजोरम। ऊपर से अरुणा, नागालैंड, मणिपुर और नीचे मिलेगा आपको मिजोरम। तो मिजोरम में आपको जो पहाड़ी मिलेंगी वो एक पहाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है आपका ब्लू पीक। एक पहाड़ी का नाम है आपका ब्लू पीक पहाड़ी आपको यहाँ मिलेगी। ये ब्लू पीक, नीला पर्वत भी इसको कहते हैं। इसमें कन्फ्यूजन ये हो जाता है कि एक नीलगिरी पर्वत आपको मिलेगा साउथ इंडिया में, तो नीलगिरी पर्वत में भी नीला रंग जैसा आ रहा है तो कन्फ्यूजन हो जाता है, ध्यान रखिएगा। ब्लू पीक आपको कहाँ मिलेगी? ब्लू पीक मिलेगी आपको कहाँ पे? मिजोरम में मिलेगी, जो मैंने यहाँ बना रखी है, आपको एटलस में सारा दिख जाएगा। तो ऊपर से आपने देखा अरुणाचल प्रदेश की डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी और दक्षिणी किनारे में पटकोई भी, अर्थात पाँच हो गई आपकी किसमें? अरुणाचल प्रदेश में। फिर नीचे आई नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ, ये रही नागा पहाड़ियाँ। उसके बाद आई फिर आप मणिपुर में, मणिपुर में आपकी पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ और पीछे की तरफ लैमातोल पहाड़ियाँ। फिर आप आए किसमें? आप आए मिजोरम में। मिजोरम में पीछे की तरफ मिजो पहाड़ियाँ हैं, मिजो पहाड़ियाँ हैं। कोई बड़ी बात नहीं है याद करना, क्योंकि मिजो पहाड़ियाँ पूछेगा तो बता देंगे मिजोरम में है। लेकिन इंपॉर्टेंट कौन सा होगा? ब्लू पीक है ना, ब्लू पीक, नीला पर्वत। आप, आप देखेंगे एटलस में या, या आप वर्ड नेट पे देखेंगे तो आपको नीला पर्वत दिखाई देगा, इसको ब्लू पीक भी कहते हैं। तो ये आपकी किसकी होगी? मिजोरम की। अब मिजोरम के बाद चलेंगे ऊपर त्रिपुरा में, तो त्रिपुरा पहाड़ियाँ, ये त्रिपुरा है आपका, और त्रिपुरा से ऊपर चलेंगे तो आपका ये है आपका मेघालय। अब देखेंगे मेघालय की पहाड़ियाँ, तो अब देखिएगा नागालैंड की पहाड़ियाँ हो गई, मणिपुर की हो गई, मिजोरम में मिजो पहाड़ियाँ और ब्लू माउंटेन या ब्लू पीक या नीला पर्वत, तीन नाम मैंने लिख रखे हैं आपके सामने कि जैसे ही आप जाएंगे ऊपर से अरुणाचल प्रदेश, उसके नीचे नागालैंड, उसके नीचे मणिपुर, मणिपुर में दो तरह की पहाड़ियाँ, मणिपुर पहाड़ियाँ, लैमातोल पहाड़ियाँ। उसके नीचे आप जाएंगे तो नीचे आएंगे मिजोरम में, मिजोरम में ये पीछे जो आपको देख रहे हैं हरे रंग का, ये जो है वो आपका, आ, मिजो पहाड़ियाँ हैं, और इससे नीचे का जो एक पर्वत है उसका नाम है ब्लू पीक, ब्लू पीक या ब्लू, आ, माउंटेन या नीला पर्वत, ठीक है ना। कहाँ ये मिजोरम में, उसके पीछे त्रिपुरा में त्रिपुरा पहाड़ियाँ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आप देखेंगे ये जो एरिया आप देख रहे हैं, ये एरिया, ये वाला एरिया देख रहे हैं, ये यहाँ से अंदर का जो एरिया आप देख रहे हैं, ये वाला, ये वाला, ये एरिया, ये, ये जयंतिया लिखा है, मैंने हटा देता हूँ इसको। ये पूरा एरिया बांग्लादेश है, ये एरिया पूरा बांग्लादेश है। बांग्लादेश से ऊपर देखेंगे तो ये जो राज्य आपको मिलेगा इसका नाम है मेघालय।
ये जो राज्य है बांग्लादेश के ऊपर जैसे देखेंगे तो ये मेघालय राज्य है। मेघालय पूरी तरह से पठारी है और पूरे इस पठार को मेघालय का पठार या शिलोंग का पठार कहते हैं। तो इसमें तीन प्रकार की पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। पहली पहाड़ियाँ हैं गारो पहाड़ियाँ, उसके बाद बीच वाली खासी पहाड़ियाँ और सबसे तीसरी वाली जयंतिया। गारो, खासी और जयंतिया। तो मेघालय कैसा पठार है? पूरी तरह से पठारी क्षेत्र है। कैसा क्षेत्र है? पूरी तरह से पठारी क्षेत्र है। इसे मेघालय का पठार या शिलोंग का पठार कहते हैं, ठीक है ना, मेघालय का पठार या शिलोंग का पठार कहते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं इस एरिया को, जो शिलोंग का पठार है, ये जलकृत पठार का उदाहरण है, जलकृत पठार का उदाहरण है। ध्यान रखिएगा, जलकृत पठार का उदाहरण है। क्यों है? क्योंकि किसी समय यहाँ पे जल भरा रहता था, नदियाँ इत्यादि थी, और जब वो भूगर्भिक हलचल हुई, क्योंकि प्लेट टकरा रही है इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से, और भूगर्भिक हलचल की वजह से उस नदियाँ इत्यादि सूख गईं और उनके जो अवसाद थे वो ऊपर उठ गए। तो काय का निर्माण हो जाएगा? पठार का। यानी कि किसी समय जिस जगह ये पहाड़ियाँ आए वहाँ किसी जगह पानी भरा रहता था, नदी इत्यादि का, भूगर्भिक हलचल हुई, जमीन हिली, जमीन हिलेगी क्योंकि ये इंडियन प्लेट टकरा रही यूरेशियन प्लेट से, तो टकराने की वजह से वो पानी समाप्त हो गया और जो अवसाद थे वो ऊपर उठ गए। तो कैसा पठार बन जाएगा? जलकृत पठार बनेगा, यानी कि जिसका निर्माण जल के अवसादों से हुआ हो। तो शिलोंग का पठार जलकृत पठार है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसी प्रकार से आप देखेंगे म्यांमार में एक पठार है शॉन पठार, एक पठार आपको मिलेगा म्यांमार में जिसका नाम है शॉन पठार, और यह पठार भी जलकृत पठार का उदाहरण है। तो मेघालय का पठार, मेघालय पूरी तरह से आप देख रहे हैं, ये जो आपका दिख रहा है ये मेघालय है, और मेघालय पूरी तरह से पठारी क्षेत्र है, इसे मेघालय का या शिलोंग का पठार कहते हैं। इसके अलावा यह जलकृत पठार का उदाहरण है। अब ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात, मेघालय में मैंने आपको तीन पहाड़ियाँ बताई, गारो पहाड़ी, इधर वाली गारो पहाड़ी, बीच वाली खासी पहाड़ी और सबसे आगे वाली जयंतिया। गारो, खासी और जयंतिया, ठीक है ना। ये तीनों जनजातियों के नाम पर हैं, यानी कि मेघालय में निवास करने वाली जनजातियों का जो नाम है वही इन पहाड़ियों का नाम है। अब देखिएगा बीच वाली जो पहाड़ी है खासी पहाड़ी, ठीक है ना, जो बीच वाली पहाड़ी है वो है खासी पहाड़ी। और खासी पहाड़ी पर ध्यान रखना, खासी पहाड़ी पर क्या है? मासिन राम है। क्या है? मासिन राम और चेरापूंजी दुनिया का सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान कहाँ पाया जाता है? मेघालय में। कौन सी पहाड़ी पर? खासी पहाड़ी पर है। और इसी पहाड़ी पे आप देखेंगे क्या है, राजधानी शिलोंग है, ठीक है ना, शिलोंग, ठीक है ना, राजधानी शिलोंग किस पर है और मासिन नाम व चेरापूंजी किस पे? बीच वाली खासी पहाड़ी पर है। अर्थात आप देख रहे हैं, मैं आपको फिर दोबारा समझाता हूँ चूँकि मैप बहुत बड़ा नहीं है, देखिएगा दोबारा समझिएगा यहाँ। तो ये आपका गारो, खासी, जयंतिया। लिख नहीं रहा मैं, आप ध्यान रखिएगा, गारो, खासी, जयंतिया। बीच वाली पहाड़ी खासी, इस पे मेघालय की राजधानी शिलोंग है। इसके अलावा दुनिया का सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान मासिनराम और चेरापूंजी यहीं पर है। मेघालय का पठार जलकृत पठार का उदाहरण है। जलकृत पठार वह होता है जो नदियों के अवसादों द्वारा बना होता है और ऐसा ही एक पठार म्यांमार में है जिसका नाम है शॉन पठार। अब देखिएगा जिस प्रकार से ये सब पहाड़ियाँ हिमालय का हिस्सा थीं, जैसे आपने देखा अरुणाचल प्रदेश में, मैं आपको साफ करके एक बार दोबारा बताता हूँ क्योंकि अब आपके दिमाग में यहाँ लोकेशन क्लियर हुई होगी। तो अब आप देखेंगे, साफ करके देखिएगा, अब देखिएगा तो सबसे पहले आपका अरुणाचल प्रदेश, तो यहाँ पे डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी, डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी, और इस किनारे पे यहाँ पे इससे नागालैंड से ऊपर देखेंगे तो कौन सी, पटकोई बूम। तो डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी, पटकोई बूम। इसके अलावा नागालैंड की बात करेंगे नीचे तो नागा पहाड़ियाँ, नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ। फिर आगे मणिपुर में, तो मणिपुर में आगे की ओर तो पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ, पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ, और पीछे की ओर लेमातोल पहाड़ियाँ, ठीक है ना। तो अरुणाचल प्रदेश में गारो, खासी, सॉरी अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, पटकोई बूम, और इसके अलावा नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ, ये मणिपुर है, मणिपुर में आगे की ओर पूर्वी मणिपुर और पीछे की ओर आप देखेंगे लेमातोल पहाड़ियाँ। फिर आएंगे मिजोरम में, ये नीचे आपका मिजोरम है, मिजोरम में मिजो पहाड़ियाँ मिलेंगी आपको, इस एरिया में मिजो पहाड़ियाँ, और एक मिलेगा आपको blue peak, blue peak, blue mountain या नीला पर्वत, ब्लू पीक, ब्लू माउंटेन या नीला पर्वत कहाँ मिलेगा आपको ये? आ, आ, मिजोरम में मिलेगा। इसके बाद बात करेंगे त्रिपुरा की बात करेंगे, त्रिपुरा में आपको मिलेंगी कुछ पहाड़ियाँ जिनको त्रिपुरा की पहाड़ियाँ कहते हैं, ये त्रिपुरा है आपका। फिर आप जाएंगे इससे ऊपर जाएंगे, देखिएगा ये आपका ये पूरा एरिया, ये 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 बांग्लादेश है, और बांग्लादेश से ऊपर आप जाएंगे तो आप देखेंगे ये एरिया आपका ये क्या है, ये आपका मेघालय है। बिना मैप के काम नहीं चलेगा आपका, आप ऐसे याद नहीं रह सकते, आपके पास ए फोर साइज़ का मैप होना चाहिए या एटलस होना चाहिए। तो यहाँ आप मेघालय में तीन पहाड़ियाँ, मेघालय पूरा पठारी क्षेत्र है, तो पहला गारो, खासी और जयंतिया, तीनों का नाम वहाँ की जनजातियों के नाम पर। इसके अलावा बीच वाली पहाड़ी खासी, खासी पर मेघालय की राजधानी शिलोंग है, दुनिया का सबसे ज़्यादा बारिश वाला स्थान भी इसी पहाड़ी पर है, और मेघालय का पठार जलकृत पठार का उदाहरण है। अब देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जैसे आपने अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियाँ देखी, नागालैंड की देखी, मणिपुर की देखी, ये सब पहाड़ियाँ तो हिमालय का भाग है, लेकिन ये मेघालय का जो भाग है वो हिमालय का भाग नहीं है। ये किसका भाग है? ये दक्षिण भारत का जो पठार है उसका ही आगे वाला भाग है। समझ लीजिएगा ध्यान से कि जो आप देख रहे हैं मेघालय की जो पहाड़ियाँ देख रहे हैं, मेघालय के अलावा असम में भी कुछ हिस्सा आएगा, मैं बताता हूँ आपको। तो मेघालय की जो तीनों पहाड़ियाँ हैं ये हिमालय का भाग नहीं है, ये किसका भाग है? दक्षिण भारत के पठार का भाग है। दक्षिण भारत का पठार जो है, देखिएगा आपको ये एरिया झारखंड है, ये एरिया पश्चिम बंगाल है और नीचे आपका ये छत्तीसगढ़, ये उड़ीसा है, ये आपका राज्य झारखंड है, ठीक है ना। मैंने बताया था आपको लहू यूपी बिहार की झकास पिक्चर है। ये आपका उड़ीसा है, ओडिशा, ठीक है ना, ओडिशा समझ लीजिएगा इसको। ये आपका छत्तीसगढ़ है, थर्टी सिक्स लिख दे रहा हूँ छत्तीसगढ़, हाँ आपको आसानी रहेगी। ये आपका पश्चिम बंगाल है अर्थात वेस्ट बंगाल है, ठीक है ना। तो देखिएगा जब हम दक्षिण भारत का पूरा पठार पढ़ते हैं तो यहाँ बहुत सारे पठार हैं, बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार, इस तरह से कर्नाटक का पठार, कई सारे पठार पड़ते हैं। तो यहाँ पे इस एरिया में एक पठार आता है जिसका नाम है छोटा नागपुर का पठार। इन राज्यों में सबसे ज़्यादा झारखंड में, थोड़ा बहुत पश्चिम बंगाल में, छत्तीसगढ़ में और थोड़ा सा उड़ीसा में, इन चारों राज्यों में मुख्यतः झारखंड में और बाकी इन चारों में भी है एक पठार है जिसका नाम है छोटा नागपुर का पठार, छोटा नागपुर का पठार, ठीक है ना। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ राजस्थान में, तो मत समझ राजस्थान में नहीं है, छोटा नागपुर का पठार। ठीक है, नागपुर शब्द में मत जाइए, नागपुर महाराष्ट्र में है, ठीक है ना, संतरों के लिए फेमस है, आरएसएस का हेड ऑफिस है। नागपुर, यहाँ पे नागवंश के लोग रहते थे, उसकी वजह से यहाँ का नाम नागपुर है और यहाँ पे छोटा नाम का एक गांव है, इसीलिए इसको छोटा नागपुर का एरिया कहते हैं। ये छोटा नागपुर का जो एरिया है वो भारत का बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है। भारत में सबसे ज़्यादा खनिज इसी एरिया में पाए जाते हैं। भारत का अब मैक्सिमम कोयला इसी एरिया से निकलता है और इसे भारत का रूर प्रदेश कहते हैं। इसे भारत का, यानी कि ये जो छोटा नागपुर का पठार है, इस एरिया की मैं बात कर रहा हूँ, चूँकि कनेक्ट करना है मुझे मेघालय की पहाड़ियों से, तो छोटा नागपुर का पठार फैला हुआ है खासकर झारखंड में, किसमें फैला हुआ है, पश्चिम बंगाल में, किसमें फैला हुआ है, उड़ीसा में। इनके अलग अलग नाम है, कई सारी पहाड़ियाँ मिलके, इन राज्यों की कई सारी पहाड़ियाँ मिलके छोटा नागपुर का पठार बनाती हैं। जैसे पश्चिम बंगाल में राजमहल की पहाड़ियाँ किसका भाग है, छोटा नागपुर के पठार का भाग है। झारखंड में हजारीबाग की पठारियाँ, हजारी हजारीबाग की पहाड़ियाँ किसका भाग है, छोटा नागपुर के पठार का भाग है। इसके अलावा नीचे की ओर जाएंगे आप, थोड़ा सा इस एरिया में जाएंगे तो झारखंड में ही थोड़ा देखेंगे रांची का पठार, रांची का पठार झारखंड के अलावा थोड़ा थोड़ा इन एरिया में फैला हुआ है। तो रांची का पठार प्लस हजारीबाग का पठार प्लस ये आपका राजमहल की पहाड़ियाँ, इन तीनों को मिक्स कर दो तो बन जाता है छोटा नागपुर का पठार। अब देखेंगे, यानी कि पश्चिम बंगाल में बताया मैंने आपको राजमहल पहाड़ियाँ। अब पश्चिम बंगाल के बाद आपका क्या आता है, ये बांग्लादेश। और बांग्लादेश भी किसी समय किसका भाग था, अपने इसी का था, पश्चिम बंगाल का था, क्योंकि बंटवारे से पहले ये बंगाल था पूरा। अब पश्चिम बंगाल की जो राजमहल पहाड़ियाँ हैं वो किसका भाग हो गई, छोटा नागपुर के पठार का भाग हो गई। इन राजमहल पहाड़ियों का विस्तार है ये, ये पहाड़ियाँ जो हैं मेघालय की तीन पहाड़ियाँ बता रहा हूँ, गारो, खासी, जयंतिया, ये किसका विस्तार है, ये ये पश्चिम बंगाल में राजमहल की पहाड़ियों का ही एक्सटेंशन है।
अब आप कहेंगे बीच में क्या हुआ, बीच में तो कुछ नहीं, खाली गैप है, क्योंकि यहाँ तो कोई पहाड़ी इत्यादि नहीं है। तो उसका रीज़न ये है कि किसी ज़माने में ये राजमहल की पहाड़ियाँ यहाँ तक कनेक्ट थी, बीच में भी पहाड़ियाँ थी, लेकिन बहुत लंबे समय से दो नदियाँ निकल रही हैं। जैसे देखा उत्तराखंड से एक नदी जाती है आपकी, जिसका नाम है आपका गंगा, और गंगा के अलावा एक नदी आती है आपकी ब्रह्मपुत्र। गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों ने क्या किया है, इस एरिया को काट दिया है। गंगा आ रही है, ब्रह्मपुत्र आ रही है, और इसके अलावा इनकी बहुत सारी सहायक नदियां आ रही हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या किया, इस एरिया को काट काट के प्लेन कर दिया, पूरा प्लेन कर दिया। यानी कि यहाँ पे राजमहल की पहाड़ियाँ हैं और उसका ही विस्तार यहाँ है मेघालय में, गारो खासी जयंतिया के रूप में यहाँ राजमहल की पहाड़ियाँ हैं। अब राजमहल की पहाड़ियों का ही भाग है ये, राजमहल की पहाड़ियों का ही भाग है ये। और बीच का प्लेन है, प्लेन क्यों है? इसीलिए है क्योंकि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां और उनकी सहायक नदियों ने काट काट के इस इलाके को प्लेन कर दिया। और प्लेन करने की वजह से आप देखेंगे बांग्लादेश में बिल्कुल भी पर्वत और पठार नहीं है, बांग्लादेश में मैदानी मैदान है, और बांग्लादेश को नदियों का देश कहा जाता है। इसीलिए बीच में ये गैप हो गया, तो इस राजमहल की पहाड़ियों का एक भाग यहाँ पहुँच गया, बाकी भाग यहाँ रह गया। तो राजमहल की पहाड़ियों का भाग यहाँ पहुँच गया गारो खासी जयंतिया के रूप में। तो ये जो मेघालय का पठार है वो हिमालय का भाग ना होके छोटा नागपुर के पठार का ही एक्सटेंशन है, ठीक है। अब यहाँ पे जो बीच का जो गैप है, ये जो गैप है, यानी कि यहाँ पे नदियाँ जो जा रही हैं गंगा ब्रह्मपुत्र उसकी सहायक नदियाँ, ये जो गैप आप देखेंगे इस गैप का नाम है राजमहल गारो गैप। इस गैप का नाम है राजमहल गारो गैप नाम है इसका। क्यों है? क्योंकि राजमहल पहाड़ियाँ यहाँ हैं, गारो पहाड़ी यहाँ है, तो इनका गैप का जो नाम है वो क्या नाम है, राजमहल गारो गैप, या इसे हम एक दूसरा नाम देते हैं मालदा गैप कहते हैं, राजमहल गारो गैप या मालदा गैप कहते हैं। तो मेघालय की पहाड़ियाँ आपने समझा, मेघालय पूरा पठारी है और ये आपका हिमालय का भाग नहीं है, ये छोटा नागपुर के पठार का ही एक्सटेंशन है। और छोटा नागपुर के पठार का ही एक भाग है राजमहल की पहाड़ियाँ, ये एक्चुअली में राजमहल की पहाड़ियों का ही एक्सटेंशन है। बीच का एरिया गैप बन गया, प्लेन बन गया गंगा ब्रह्मपुत्र नदियों की वजह से। तो आपने देखी अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियाँ, नागालैंड की, अरुणाचल की डाफला मिरी अबोर मिशी पटकोई बूम, नागा, नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ, मणिपुर में पूर्वी मणिपुर और लेमातोल पहाड़ियाँ। इसके अलावा आप देखेंगे मिजोरम में मिजो पहाड़ियाँ और ब्लू पीक, त्रिपुरा में त्रिपुरा पहाड़ियाँ और मेघालय में गारो खासी जयंतिया जो कि छोटा नागपुर के पठार का ही एक्सटेंशन है। अब बात करते हैं असम की पहाड़ियों की, तो देखेंगे यहाँ साफ साफ लिखा है कि मेघालय में तीन, तीन पहाड़ियाँ हैं, गारो खासी जयंतिया, पश्चिम से पूर्व यही क्रम है। इनका नाम वहाँ की जनजातियों के नाम पर है। राजधानी शिलोंग कौन सी पहाड़ी पर है? खासी पहाड़ी पर है। और दुनिया का सबसे ज़्यादा बारिश वाला स्थान मासिनराम और चेरापूंजी भी काय पर है? बीच वाली पहाड़ी खासी पहाड़ी पर है, ठीक है ना। इसके अलावा मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? नोकरेक, सही है ना। देखिएगा ये जो, ये जो मैंने बना रखा है, यहाँ पे पहाड़ियाँ फैली हुई हैं इस तरह से, गारो खासी जयंतिया। अब मेघालय के पूरे पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है नोकरेक।
सबसे ऊंची चोटी का नाम है नोकरेक, यानी कि जो जो पूरे मेघालय का पठारी एरिया है इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है नोकरेक, और वो कौन सी पहाड़ी पर है? गारो पहाड़ी पर है। तो आप देख रहे हैं मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है नोकरेक, 1412 मीटर ऊंची है, आपको मिल जाएगा मैप पे। कौन सी पहाड़ी पर है? गारो पहाड़ी पर है, ठीक है ना। अब देखिए मेघालय के पठार में कैसी मिट्टी पाई जाती है? लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। मेघालय के पठार में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। चर्चा करेंगे बारिश जब हम पढ़ाएंगे मानसून कि किस तरह से बंगाल की खाड़ी की शाखा जाके बारिश करती है, तो सबसे पहले यहीं टकराती है, इसलिए यहाँ बारिश ज़्यादा होती है। ज़्यादा बारिश होने की वजह से क्या होता है कि जिस ज़मीन में ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ की मिट्टी में जो खनिज होते हैं वो खनिज मिट्टी के अंदर चले जाते हैं, काफ़ी अंदर चले जाते हैं, और अंदर जाने की वजह से वहाँ पर खासकर मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा कम हो जाती है। पहला पॉइंट कि लेटराइट मिट्टी हो जाती है जहाँ बारिश ज़्यादा होती है, हालांकि मिट्टियों के चैप्टर में विस्तार चर्चा करेंगे, जहाँ बारिश ज़्यादा होती है तो ज़्यादा बारिश की वजह से वहाँ की मिट्टी में निक्षालन हो जाता है। निक्षालन का मतलब है कि मिट्टी के जो खनिज तत्व हैं जो पेड़ पौधों के लिए आवश्यक है वो पानी के साथ मिट्टी के काफ़ी अंदर चले जाते हैं, तो खास करके मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है। और चूंकि बारिश ज़्यादा हो रही है तो इस एरिया में वनस्पति बहुत होंगी, बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ देखते हैं आप कैसे वन पाए जाते हैं, सदाबहार वन पाए जाते हैं। जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। क्योंकि हमेशा बारिश होती है तो उनकी पत्तियाँ कभी गिरती नहीं हैं। पत्तियाँ क्यों नहीं गिरती? क्योंकि पानी की कमी रहती नहीं। पत्तियां पेड़ कब गिराते हैं? जब पानी कम हो जाए तो पत्तियां गिरा देते हैं, जिससे कि उनके पानी की खपत कम हो, उनका वाष्पोत्सर्जन कम हो। तो जहाँ बारिश ज़्यादा होगी तो वहाँ वन कैसे पाए जाएंगे? सदाबहार। तो सदाबहार तो वन पाए जाते हैं, लेकिन मेघालय के इलाके में चूंकि मिट्टी लेटराइट है, नाइट्रोजन की कमी है, तो यहाँ पे घटपर्णी पौधे पाए जाते हैं। घटपर्णी पौधे कैसे होते हैं? जैसे आपने देखा नीपेंथिस देखा होगा, नीपेंथिस देखा होगा आपने, नीपेंथिस। इसके अलावा आपने देखा होगा ड्रोसेरा, वीनस फ्लाई ट्रैप। कैसे होते हैं घटपर्णी पौधे? इस एरिया में पाए जाते हैं, असम इत्यादि में, खासकर मेघालय में। उनका मुंह घड़े जैसा होता है और चूंकि नाइट्रोजन मिलता नहीं उन्हें, नाइट्रोजन की ज़रूरत है, तो अपना मुंह खोलते हैं। छोटे मोटे कीड़े मकोड़े, यहाँ तक कि चूहों तक को भी ऐसी वो सुगंध निकालते हैं कि वो कीड़े मकोड़े चूहे इत्यादि आकर्षित हो जाते आकर्षित हो जाते हैं, उनके अंदर जाते हैं, उनका मुंह बंद हो जाता है और उसे खा जाते हैं। और उन कीड़े मकोड़ों, कीट पतंगों और चूहों की डेड बॉडी से, उनकी शरीर से उन्हें क्या प्राप्त होता है? नाइट्रोजन प्राप्त होता है। तो मेघालय का पठार, यहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है, इस एरिया में सदाबहार वनस्पति पाई जाती है और घटपर्णी पौधे पाए जाते हैं। देखिए असम की बात करते हैं। अब ये ध्यान रखिएगा, पहाड़ियाँ हैं कुछ आपकी असम में, असम में पाई जाएंगी, इसके अलावा थोड़ी सी नागालैंड में पाई जाएंगी और थोड़ी सी मणिपुर में पाई जाएंगी। ये पहाड़ियाँ इन तीनों में कॉमन है यहाँ, इन्हें कहते हैं बरेल की पहाड़ियाँ, ठीक है ना। काय काय की पहाड़ियाँ? बरेल या बराइल श्रेणी, ठीक है ना। काय काय पाई जाएंगी? असम में, मणिपुर में, नागालैंड में। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बरेल या बराइल श्रेणी कहाँ पाई जाती है? तो तीन राज्यों में मिक्स है, आप देख रहे हैं। ऊपर से जब आप आएंगे तो ये अरुणाचल प्रदेश है, ये नागालैंड है, ये मणिपुर है, ये मिजोरम है, ये असम है, ठीक है ना। तो ये असम हो गया, ये नागालैंड हो गया, ये मणिपुर, इन तीनों एरिया में यहाँ पे कंबाइंड रूप से कुछ पहाड़ियाँ पाई जाएंगी जिसका नाम है बरेल श्रेणी या बराइल श्रेणी, असम में, मणिपुर में, नागालैंड में पाई जाएंगी। अब बात करते हैं हम किसकी, असम की बात करते हैं। तो असम में देखें तो देखेंगे असम की पहाड़ियों की बात करेंगे। देखिए ये आपका असम है, यहाँ से लेके इस तरह से आप देखेंगे पूरा ये पूर्वोत्तर राज्यों के बीच का एरिया, ये नीचे तक यहाँ तक ये असम है, ये इतना असम है। असम में आप देखेंगे दो पहाड़ियाँ हैं, मिकिर और रेंगमा। मिकिर और रेंगमा, एक पहाड़ी का नाम है इसमें मिकिर और एक का नाम है इसमें रेंगमा, ठीक है ना। ये मिकिर है और ये पहाड़ी आपकी रेंगमा है, ठीक है ना। मिकिर और रेंगमा जो पहाड़ियाँ हैं वो शिलोंग पठार का ही विस्तार है। शिलोंग पठार अर्थात जो पठार, ये मेघालय का पठार शिलोंग पठार है, इसी का विस्तार है। और ये साफ लिखा है असम की दो पहाड़ियाँ मिकिर और रेंगमा, ये शिलोंग पठार का ही विस्तार है जो असम तक है। और ये दोनों यानी कि मिकिर और रेंगमा दोनों को संयुक्त रूप से कार्बी एंगलोंग का पठार कहते हैं। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षाओं में आया है कि मिकिर और रेंगमा पहाड़ियों को संयुक्त रूप से कार्बी एंगलोंग का पठार कहते हैं। तो आपने इस वीडियो में देखा पूर्वोत्तर राज्य की पहाड़ियों को, मैं एक बार शॉर्ट में आपको रिवाइज कर देता हूं। सबसे पहले आपने देखा अरुणाचल प्रदेश के, यहाँ पे डाफला, मीरी, अबोर, मिशमी, पटकोईबूम। नागालैंड में नागा पहाड़ियाँ, मणिपुर में पूर्वी मणिपुर पहाड़ियाँ और लैमातोल पहाड़ियाँ, मिजोरम में मिजो पहाड़ियाँ। इसके अलावा मैंने पढ़ाया आपको ब्लू पीक या ब्लू माउंटेन या नीला पर्वत, त्रिपुरा में त्रिपुरा पहाड़ियाँ, मेघालय में गारो खासी जयंतिया और असम में मिकिर रेंगमा के अलावा तीन तीन राज्य ऐसे हैं असम में मिकिर रेंगमा के अलावा असम, नागालैंड और मणिपुर, असम, नागालैंड, मणिपुर, इन तीनों में संयुक्त रूप से बरेल श्रेणी या बरेल पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। तो आपने देखा और ये भी देखा कि मेघालय का पठार और असम की पहाड़ियाँ, ये प्रायद्वीपीय भारत का जो नागपुर का पठार है, नागपुर के पठार का जो भाग पश्चिम बंगाल में पाया जाता है, राजमहल की पहाड़ियों का ही विस्तार है। और बांग्लादेश वाले भाग को राजमहल, गारो गैप या मालदा गैप कहते हैं। तो आशा है आपको इस प्रकार पूर्वोत्तर राज्यों की सभी पहाड़ियाँ समझ में आई होंगी। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको मेरे प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। और इसके अतिरिक्त वीडियो को शेयर ज़रूर करें, अपनी राय या कोई सुझाव या मेरा अपना फीडबैक आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। Thank you.